जैसे नफरत फैला रहे हैं, जो हिंदू अलग, मुसलमान अलग, सिख अलग कर दो, ईसाई अलग कर दो, और ये नफरत की राजनीति है। ये उनको इकट्ठा मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं।
वो, वो देख लें, टी शर्ट में चल के जितना जितना राहुल गांधी चले हैं, वो अपने किसी एक नेता को भी चल कर देख लें, वो चलेंगे।
माओ की औलादों को जॉब्स नहीं मिल रहे हैं। अभी आते हुए मैंने एक ड्रॉप लिया, नौजवान आईआईटी का है और जॉब कर रहा है मार्केटिंग की। ये है बीजेपी की कंडीशन।
नरेंद्र मोदी जी की वहाँ पे जहाँ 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 उन्होंने रूट निकलना था वहाँ वहाँ दीवारें खड़ी कर दी गई, हेरिटेज अपना वॉल्स बना दी गई, इसीलिए ताकि गरीबी नज़र ना आए।
फिलहाल ये तमाम तस्वीरें, तमाम जनसमर्थकों का आप हुजूम देख रहे हैं। हमारे साथ कई कार्यकर्ता, तमाम जनसमर्थक मौजूद हैं कांग्रेस पार्टी के। हम उनसे बातचीत करेंगे कि वो राहुल गांधी को Bharat Jodo Yatra में देखकर कैसा कुछ फील कर रहे हैं और पहली बार उन्होंने राहुल को देखा है या दूसरी बार देखा है या अपने नेता से मिलने के लिए वो कितना आतुर हैं। क्या नाम है?
मेरा नाम अमनदीप सिंह गिल, डिस्ट्रिक्ट मोगा से मैं हूँ। मैं जिस दिन से Punjab में यात्रा आई है उस दिन से राहुल गांधी के साथ यात्रा के साथ चल रहा हूँ। जिस तरह पिछले दस सालों में भाजपा ने, मोदी ने नफ़रत की राजनीति की है, भारत को तोड़ा, भारत को उसी भारत को तोड़े हुए भारत को जोड़ने के लिए।
अच्छा, राहुल राहुल जी आज आपके साथ हैं, मैं ये बताइए, तो पहली बार आप राहुल जी से मिले?
नहीं, जिस दिन हम यात्रा के बीच बीच में उनको मिलते रहे हैं, वो हमको अच्छी बातें बताते रहे हैं, पार्टी के एजेंडे के बारे में बताते रहे हैं और भारत जोड़ो यात्रा के बारे में सभी मीटिंग होती रही।
आप टी शर्ट में राहुल जी नजर आ रहे हैं, इतनी सर्दी है Punjab में।
नहीं, ये यात्रा में चलते हैं तब कोई सर्दी नहीं लगती, तब सर्दी नहीं होती है, तब सर्दी नहीं लगती। जब पैदल चलते हैं ना तो
सत्ताधारी दल जो बीजेपी है वो तो लगातार सवाल कर रहे हैं कि टी शर्ट में चल रहे हैं, सर्दी क्यों नहीं लगती?
वो वो देख लें, टी शर्ट में चल के जितना जितना राहुल गांधी चले हैं, वो अपने किसी एक नेता को भी चल कर देख लें, वो चलेंगे। क्योंकि वो उन झूठ की राजनीति करते हैं, लोगों ने उनको सड़कों पे चलने ही नहीं देना, वो सिक्योरिटी लेके चलते हैं बहुत ज़्यादा। हमारे नेता तो लोगों के बीच जा रहे हैं, उनका
सिक्योरिटी लेकर चल रहे हैं। क्या नाम है सर?
रविकांत, चेयरमैन स्वर्णकार भलाई बोर्ड। आज राहुल जी की यात्रा देख के मन खुश हो गया, इतनी दुनिया साथ जुड़ी हुई है। ये देखो, उन्होंने, राहुल जी ने ये नहीं कहा कांग्रेस जोड़ो, उन्होंने बोला भारत जोड़ो। भारत जोड़ रहे हैं वो, हर हर समुदाय, हर जात पात सब उनके साथ है, सारी दुनिया उनके साथ चल रही है। ये नहीं है किसी को पार्टी का आदमी है या किसी कोई वर्कर है, ये सारी दुनिया हजूम निकल रहा है, पब्लिक अपने घर से निकल रही है, मिल रही है इनको जात भारत जोड़ो यात्रा के साथ।
Bharat Jodo Yatra के साथ। भारत जोड़ो यात्रा क्यों निकालने की जरूरत क्यों पड़ी?
अरे आप देखा नहीं है, जो आपकी जो दूसरी सेंटर में जो गवर्नमेंट चल रही है वो हर आदमी को अलग अलग, हर समुदाय को जो अलग करने की कोशिश कर रही है। हिंदू मुसलमान अलग, सिख हिंदू अलग कर दो, ईसाई अलग अलग कर दो, सिर्फ वो वो चाहते हैं हिंदू नहीं। हम हमारा हमारा जो देश है वो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके साथ जुड़ा हुआ है। हमारे जो पुरा पुरातन देख लीजिए, जो राजे महाराजे थे, अगर कोई हिंदू होता था तो उसका वजीर मुसलमान होता था, अगर कोई मुसलमान हो जाता था तो उसका वजीर हिंदू होता था। ये ऐसा नहीं था तो एक ही समुदाय हमें हिंदू।
रा, राहुल राहुल जी एक नारा दे रहे हैं, मोहब्बत की दुकान खोलने आए हैं हिंदुस्तान।
बिल्कुल, आप तो देखिए ना, जैसे नफरत फैला रहे हैं, जो हिंदू अलग, मुसलमान अलग, सिख अलग कर दो, ईसाई अलग कर दो, वो ये नफरत की राजनीति है। ये उनको इकट्ठा मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं कि सबको जोड़ने के लिए कि हम हमारा जो भारत देश है, हम सबका देश है, हम सबको साथ लेके चलना चाहिए, हर समुदाय को लेना चाहिए, हर जात हद पात कोई भी है वो हमारे भारत है, हमारे भारतवासी है, हिंदुस्तानी है। हम सबसे पहले हिंदुस्तानी हैं। ये जात पात नहीं चाहिए हमें, हमें सिर्फ अपना भारत, अपना देश, सारा समुदाय, हमारे हिंदू भाई, मुसलमान, सिख, ईसाई सब हमारे भाई है, हम इस देश के वासी हैं।
हमें ये बताइए, राहुल गांधी की टी शर्ट को लेकर बड़ा बवाल है, बड़े सवालिया निशान चल रहे हैं और मुझे लग रहा कि हर एक बयान में राहुल की टी शर्ट आ ही जाती है।
अरे ये, ये उनको बोलिए, आप कहीं भी थोड़ा सा चल के देखिए, पैदल चलिए, आपको हमने अभी, हम तो यहाँ पर खड़े हुए हैं, जब जब चलेंगे सारे कपड़े उतर जाएंगे, टी शर्ट में रहेंगे, शरीर में गर्मी आती है। आप सो सुबह वॉकिंग क्यों करते हैं, सैर करते हैं किस लिए? कि अपने शरीर को वार्म गर्म करने के लिए। ये तो एक कुछ ना कुछ उनका बात।
सर, सैर करना, वॉकिंग करना एक अलग है, लगातार कंटिन्यू टी शर्ट में
अरे अगर कंटिन्यू चलने से वो तो शरीर गर्म रहेगा, उसको क्या जरूरत पड़ेगी स्वेटर की। जो आप खुद चल के देख लीजिए, दस किलोमीटर चलिए, आपको सब कपड़े उतारने पड़े, ये शर्ट आपको उतारनी पड़ जाएगी।
टी शर्ट का राज है लगातार वॉकिंग करना।
अरे चलता है, चलते हैं तो चलने में जुनून है हमारे, वो जवान है।
आप बड़, आप बड़े मुस्कुरा रहे हैं।
मुस्कुरा रहे हैं, आपकी बातों से मुस्कुरा रहे हैं। कभी आप कह रहे हैं टी शर्ट में क्यों चल रहे हैं, पूछ तो आप रहे हो ना, पूछ आप रहे हो, इसलिए कह रहे हैं कि आदमी को अपने शरीर को वार्म अप करने के लिए कम से कम कपड़े पहनने चाहिए।
नहीं, हम नहीं कह रहे हैं, सत्ताधारी दल
और वो रोज़ का पच्चीस तीस किलोमीटर चल रहे हैं तो शरीर तो पूरा उनका वार्म अप रहेगा ना। और लोगों की कठिनाई है कि वो टी शर्ट में है, क्यों ना रहें, क्या कठिनाई अगर वो कपड़े ज़्यादा डाल लेंगे लोग को।
को नहीं, लोगों को नहीं, सत,
पार्टी पार्टी दूसरी पार्टी को कठिनाई
हाँ, दूसरी पार्टी
लोगों को क्यों होगी सर?
हो रही है। हाँ, लोग तो साथ है पार्टी को।
वो कठिनाई होती है। <laughs> जो लोग दूसरी पार्टियां हैं उनको ये कठिनाई हो रही है अभी ये टी शर्ट में क्यों चल रहे हैं, वो दिखावा दिखा रहे हैं, दिखा रहे हैं, दिखा रहे हैं, वो भारत को जोड़ने के एक, एक तंत्र पे ला के रखने के लिए कर रहे हैं सब कुछ।
युवाओं को साथ लेकर चल रहे हैं राहुल गांधी, आप एक युवा हैं, राहुल गांधी आज आपके साथ हैं।
जी सर, बिल्कुल युवाओं को साथ लेके चल रहे हैं और युवाओं के लिए फ्यूचर के लिए भी ब्राइट देख रहे हैं। ये जो आप अभी बात कर रहे थे टी शर्ट के लिए कि राहुल गांधी जी ने टी शर्ट क्यों पहनी है, आपको शायद पता होगा राहुल गांधी जी ने लाइव भी आया था। राहुल गांधी जी एक छोटी सी बच्ची से मिले थे, तो जैसे कि हम देखते हैं नरेंद्र मोदी जी बड़े बड़े नारे देते हैं कि हमारे देश से बिल्कुल ही गरीबी जा चुकी है। जैसे आप देख रहे हैं दो तीन स्टेट में नरेंद्र मोदी जी की वहाँ पे जहाँ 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 उन्होंने रूट निकलना था वहाँ वहाँ दीवारें खड़ी कर दी गई, हेरिटेज अपना वॉल्स बना दी गई, इसीलिए ताकि गरीबी नज़र ना आए, ताकि जहाँ जहाँ वो निकले, जहाँ जहाँ कैमरे आए, सबको यही लगे, ताकि बाहर वाले देश भी यही सोचे कि इंडिया बहुत बढ़िया हो गया है।
गुजरात की बात कर रहे हैं हमें लगा
जी बिल्कुल सर, गुजरात की बात कर रहा हूँ, क्योंकि वो उन्हीं की स्टेट है, वो अपनी ही स्टेट को नहीं सुधार पाए। और राहुल गांधी जी देखिए Punjab में जा रहे हैं, वो थोड़े दिन पहले मैं बताऊंगा लुधियाने की बात है, राहुल गांधी जी ने एक सफाई कर्मचारी को देख के बुला लिया था कि आप बहुत बुजुर्ग हैं, अभी तक काम कर रहे हैं, क्या बात है, आपके घर में कोई मतलब युवा नहीं है कि आपको आप आराम चाहिए, साठ पैंसठ साल से ऊपर हैं। और वो छोटी जी बच्ची की बात मैं करने लगा था, छोटी सी बच्ची जब उन्हों-, उन्होंने उनको देखा तो उनकी कपड़े फटे हुए थे छोटी बच्ची के, सर्दी के टाइम पे ना कोई स्वेटर था ना कोई कंबल था। तो राहुल गांधी जी ने तभी कहा था कि बेटा जब तक मैं अपने देश के लिए नहीं कुछ करता तो मैं भी ये सर्दी महसूस करूंगा, ताकि मेरे तन को भी ये सर्दी महसूस हो कि वो गरीब बच्ची कैसे महसूस कर रही है, जो नरेंद्र मोदी को नहीं महसूस हो रही, जो कि चार पांच सिर्फ और सिर्फ इंडस्ट्रियल के बीच गिरा हुआ है। अंबानी अडानी ये सबको लेके जितना कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट सेक्टर है हमारा सारा उनको दे रहा है। और ये जो लड़ाई की बात करें, ये जो भारत जोड़ो यात्रा है, ये है इनजस्टिस के खिलाफ। इनजस्टिस जैसे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको बांटा जा रहा है, हिंदू तत्व को आगे लेके जा रहा है। अगर Punjab है तो।
हमारे साथ एक मैम है, उनसे भी बातचीत करेंगे। क्या नाम है मैम?
डॉक्टर जाहिदा खान फ्रॉम बैंगलोर। मैं बेंगलुरु से हूँ और पूरा मैं चल रही हूँ, पूरा इन्हीं फ्रॉम द बिगनिंग चल रही हूँ मैं।
बेंगलुरु से आप आई हैं। आप कब, कब से चल रही हैं आप भारत जोड़ो यात्रा में? कन्याकुमारी से।
अभी मेरा आज का ख़ास मैसेज ये है, आज विमेंस डे का भी बोला गया है और हमारे बैंगलोर में आज प्रियंका जी आई हुई हैं और भारत जो, जोड़ो के साथ साथ जहाँ पे आप देख रहे हो कि भारत जोड़ो थ्रू आउट इंडिया अलग अलग इलाकों में भी राहुल गांधी के साथ भी और अलग अलग प्रदेश में भी हो रहा है। उसी तरह आज बैंगलोर में महानायकी यानी मैं लीडर हूँ के नाम से सारी लेडीज़ जमा हुई हुई हैं, पूरे कर्नाटक से आई हुई हैं और उसको जी हाँ, आज ये प्रोग्राम हो रहा है बैंगलोर में और बहुत ही सक्सेसफुल रहा है और ये यात्रा इसी तरह कामयाब रहेगी।
प्रियंका गांधी के नेतृत्व में कार्यक्रम हो।
इस जोड़ों की वजह से हम सेक्युलर हुकूमत हिंदुस्तान में कायम कर पाएंगे।
आप एक महिला होने के नाते हिंदुस्तान को क्या मतलब एक मैसेज देना चाहती हैं, कांग्रेस पार्टी से क्या उम्मीद है?
हमें कांग्रेस से ही उम्मीद है, क्योंकि बीजेपी को तो हमने देख लिया, जो जो चीज़ें हमको मिलनी चाहिए थी, जिनके वादे हुए थे वो तो हमसे पूरे हुए नहीं। महंगाई अपनी जगह पे है, गैस का हम बार बार क्या जिक्र करें, छोटी चीज़ें छोड़िए, बड़ी चीज़ों को देखिए। माओं की औलादों को जॉब्स नहीं मिल रहे हैं। अभी आते हुए मैंने एक ड्रॉप लिया, नौजवान आईआईटी का है और जॉब कर रहा है मार्केटिंग की, ये है बीजेपी की कंडीशन। तो इस तरह से एजुकेशन का भी जो बुरा हाल है, एम्प्लॉयमेंट सही नहीं मिल रहा है, ये सारी चीज़ें हैं। और
तो अभी, अभी आप राहुल जी के साथ कहाँ तक जाएंगे? भारत जोड़ो कश्मीर तक।
मैं कश्मीर तक जा रही हूँ, थर्टीएथ जनवरी तक मैं हूँ।
30 जनवरी को तिरंगा फहराना है।
यस, छब्बीस जनवरी को भी फैलाएंगे हम लोग और तीस जनवरी का कार्यक्रम करके हम वहाँ से निकलेंगे, लेकिन प्रदेश की जो यात्राएं हैं वो जारी रहेंगी।
Thank you.
तमाम पार्टी के कार्यकर्ता, तमाम जन समर्थक लगातार राहुल जी के साथ कदम से कदम मिलाते हुए चल रहे हैं। उनका तमा, तमाम जो पार्टी के समर्थक जन समर्थक हैं वो ये भी कह रहे हैं कि कन्याकुमारी से साथ जुड़े थे और श्रीनगर तक साथ जाएंगे। यानी 30 जनवरी को जब राहुल गांधी लाल चौक पर तिरंगा फहराएंगे और यात्रा को विराम देंगे, वो वहाँ तक जाएंगे। तो ऐसा समर्थन, ऐसा हुजूम ये शायद पहली बार देखने को मिल रहा है कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा के दौरान। 19 तारीख को उम्मीद है यात्रा जम्मू कश्मीर में प्रवेश कर जाएगी और यही वो अंतिम राज्य होगा जहां पर इस यात्रा को विराम दिया जाएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही। आप देखते रहिए punjab kesari TV।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।